Hello everyone, welcome to the world of stories. आ गया फिर से मैं आप लोगों के सामने एक और नया रियल सुपरनैचुरल एक्सपीरियंस लेकर। क्या हो कि कोई एंटिटी से आपका सामना हो, लेकिन वो एंटिटी आपको नहीं दिखाई दे रही है, लेकिन आपके ही किसी क्लोज वन रिलेटिव को वो साफ साफ दिखाई दे रही है। रह आपके साथ रही है, बैठी आपके साथ है, लेकिन आपको नहीं दिख रही है। जी हाँ, कुछ ऐसा हमारे आज के इस इंसिडेंट में जो हमारे साथ शेयर किया है लोकेश शर्मा ने, जो कि बिलोंग करते हैं जयपुर कानोता से। ये इंसिडेंट है कानोता के अंदर सिचुएटेड एक विलेज का, जो कि हुआ लोकेश के घर से आठ दस दूर घर दूर रहने वाले एक लड़के के साथ जिसका नाम था राकेश। ये बहुत रिसेंट इंसिडेंट है टेंथ ऑफ अगस्त 2023 का, जब राकेश घूमने गया था अपने दोस्तों के साथ आगरा। ये चार दोस्त आगरा गए थे। राकेश के पास एक कार थी ऑल्टो 800, उससे ये लोग घूम फिर कर आए। आगरा घूमकर जब ये वापस आए तो रात को थोड़ा लेट हो गए थे, तो अपने सभी दोस्तों को इसने घर पे ड्रॉप किया और फिर अकेला निकल पड़ा अपने घर की तरफ। राकेश जब अपने घर की तरफ जा रहा था तो उसे ध्यान आया कि अगर वो इस नॉर्मल रास्ते से जाएगा तो उसको टाइम लगेगा, लेकिन अगर वो शॉर्टकट वाले रास्ते से जाएगा तो करीबन 10 से 15 मिनट सेव कर सकता है। लेकिन कई बार शॉर्टकट आपको बहुत भारी पड़ जाता है। कहानी में हम लोग आगे बढ़े उससे पहले अगर आपके पास वैसे कोई रियल एक्सपीरियंस है या फिर कोई सुपरनैचुरल स्टोरी है तो आप शेयर कर सकते हैं मेरे साथ मेरी इन आईडीज पर। तो राकेश ने चूज किया वो शॉर्टकट और शॉर्टकट से वो चले जा रहा था। अच्छी खासी सत्तर अस्सी के आसपास के पास की उसने स्पीड मेंटेन की हुई थी, क्योंकि रास्ता बहुत पक्का नहीं था, थोड़ा बहुत उबड़ खाबड़ रास्ता था, बट स्टिल मैनेजेबल था। तो अपनी स्पीड से चले जा रहा था, गाड़ी में उसने गाने चला रखे थे। तभी अचानक से उसको आकर किसी ने ठोक दिया। जी हाँ, ड्राइवर साइड से किसी गाड़ी ने आकर उसको ठोक दिया। उसकी जो कार थी वो एकदम से शिफ्ट हुई साइड में और बंद पड़ गई। उसे लगा कि किसी गाड़ी से उसका एक्सीडेंट हो गया। वो गुस्से में उतरा, उतर उसने देखा तो उस गाड़ी के ऊपर डेंट लगा था। उसने नजर मारी तो सड़क के ना इधर सड़क के ना उधर कोई गाड़ी नहीं थी। उसका दिमाग खराब हो गया। उसे लगा मेरी गाड़ी पर डेंट पड़ा हुआ है, मेरी गाड़ी एकदम से साइड में शिफ्ट हुई है, लेकिन यहाँ आसपास कोई गाड़ी है ही नहीं। उसने सड़क के साइड में जाकर देखा कहीं कहीं गाड़ी ठोक के उसे पलट ना गई हो, लेकिन वहां पर कोई भी गाड़ी नहीं थी। उसका दिमाग खराब हो गया है कि इस तरह से कैसे उसका एक्सीडेंट हो सकता है। जब उसे कुछ समझ में नहीं आया तो वापस अपनी गाड़ी के अंदर बैठा, गाड़ी को स्टार्ट करने लगा, लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। थक हार कर उसने अपना फोन निकाला और देखा तो फोन के अंदर नेटवर्क्स थे। तो उसने अपने पापा को फोन किया और बोला कि पापा मैं इस रास्ते से आ रहा था और अचानक से मेरा एक्सीडेंट हो गया, लेकिन एक्सीडेंट हुआ जो हुआ ठीक है। उन्होंने बोला तू ठीक था ना? बोला हाँ पापा मैं बिल्कुल ठीक हूँ, गाड़ी के अंदर डेंट आया है, लेकिन यहाँ आसपास कोई गाड़ी नहीं है जिससे मेरा एक्सीडेंट हुआ। तो उसके पापा बोले क्या बात कर रहा है? बोलता हाँ पापा मैं जब जा रहा था तो रास्ता पूरा सुनसान था, ना कोई गाड़ी आ रही थी ना पीछे बैक मिरर में कोई गाड़ी दिख रही थी, लेकिन अचानक से ऐसा लगा इसने साइड से आकर मुझे ठोक दिया है। तो पापा ने बोला होगा हो सकता है बेटा कोई गाड़ी अड़े निकल गया हो। तो पापा हो सकता है लेकिन कोई गाड़ी तो मुझे दिखती है। तो बोले ठीक है एक काम कर, तू मुझे वीडियो कॉल कर। तो उन्होंने उसने अपने पापा को वीडियो कॉल किया और उन्होंने बोला कि दिखा मुझे कहाँ पे एक्सीडेंट हुआ है। तो उसने दिखाया, पहले सड़क दिखाई, अंधेरा हो रखा था, कुछ दिख नहीं रहा था। फिर उसने गाड़ी का वो पोर्शन दिखाया जहां पे डेंट आया हुआ था। तो वो जो वीडियो कॉल पे अपने पापा को गाड़ी का वो पोर्शन दिखा रहा था, उससे उनको गाड़ी के अंदर का भी थोड़ा बहुत सीन दिख रहा था। तो उन्होंने जैसे ही वो उसने वीडियो कॉल करके वो दिखाया, उसके पापा बोले सुन, तो बोलते हैं हाँ पापा, किसको लेके साथ में घूम रहा है? तो बोलते पापा मैं मैं किसको साथ में लेके घूम रहा हूँ, मैं तो अकेला घूम रहा हूँ। बोलता अपने बाप को बुद्धू बना रहा है साले, रात के टाइम पे लड़की को लेके घूम रहा है, तेरे को शर्म नहीं आ रही है? तो पापा क्या दिमाग खराब हो गया आपका, मैं पूरी गाड़ी के अंदर अकेला हूँ, कोई लड़की नहीं है। तो आप बोलते हैं किसको बेवकूफ बना रहा है तू, वो देख तेरी गाड़ी के अंदर लड़की बैठी हुई है। तो वीडियो कॉल से देखता है, बोलता पापा कोई लड़की नहीं है, मैं तो अकेला हूँ। और उसको लगा उसके पापा से मजाक कर रहे हैं, उसके उसको मतलब है ना टीज कर रहे हैं। तो गया, गाड़ी का गेट खोला, उसने दिखाया देखो गाड़ी के अंदर तो कोई लड़की नहीं है। उधर उसके पापा को गाड़ी के अंदर एक लड़की बैठी हुई दिखाई दे रही थी, बहुत क्लियरली उनको वो दिख रही थी। जो लड़की दिख रही थी वो एक्चुअली एक लड़की नहीं थी। जैसे उसने गाड़ी के अंदर दिखाया उनको उस लड़की का चेहरा दिखा जो कि बेसिकली एक लड़की नहीं थी। वो देखते उसको घबरा गए और उन्होंने उससे बोला अरे नहीं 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 बेटा, मैं तो मजाक कर रहा था तेरे साथ, तो बता कैसा लगा मेरा मजाक? तो उसने बोला क्या पापा आपने मेरा दिमाग खराब हो गया। बोला कौन आ गया? बोलता नहीं कोई नहीं है, तो एक काम कर फटाफट से तेरी लोकेशन मुझे भेज, मैं तुझे लेने आता हूँ। तो उसने प्रॉपर नेटवर्क काम करा, उसने अपनी लोकेशन भेजी। आधे घंटे के अंदर उसके पापा और उनके गांव के दो तीन चार लोग वहां पर आ गए एक गाड़ी लेकर। वो गाड़ी स्टार्ट नहीं तो उसकी गाड़ी को टो करके वो लोग अपने घर पे ले गए। सब कुछ नॉर्मल था। वो आए, घर पे गाड़ी खड़ी की, उसको सुलाया। उसके पापा ने उसे कुछ भी नहीं बताया कि उन्हें वीडियो कॉल के अंदर क्या दिखा। सुबह ये लोग उठे तो इसके पापा इसके पास गए और बोले कि ले यार गाड़ी चेक कर लेते हैं, गाड़ी में नुकसान तो नहीं हुआ है। तो गए तो जाके देखा तो गाड़ी बिल्कुल क्लीन थी, जैसे उस गाड़ी का कभी कोई एक्सीडेंट हुआ ही नहीं है। जी हाँ, वो जो रात को डेंट दोनों बाप बेटे ने देखा वो डेंट वहां से गायब था। तो दोनों चौंक थे, भाई यार कल तो रात को उस पर डेंट था, डेंट कहां चला गया? बोलता हाँ पापा मैंने अपनी आंखों से देखा डेंट था। लगा यार पता नहीं, उनके पास इस चीज का कोई जवाब नहीं था। खैर उन्होंने चीज किसी और से डिस्कस की नहीं। इसके बाद सब कुछ नॉर्मल था, दिन भर उसने अपना काम वाम किया और रात को अपना खाना खा पी के सो गया। और जो रात को वो सो रहा था, उसकी नींद, उसको आंख लग गई थी, तभी अचानक से उसकी आंख खुलती है, उसे लगता है कि कोई उसे देख रहा है। उसने अपनी गर्दन उठाई तो देखा उसके रूम का गेट खुला हुआ था और रूम के गेट के जस्ट बाहर एक लड़की खड़ी हुई थी। अंधेरा सा हो रखा था, बाहर से जो हल्की सी रोशनी थी उसमें उस लड़की का एक या मानो सिलआउट दिख रहा था, उसका शेप दिख रहा था, उसकी शक्ल वकल नहीं दिख रही थी। उसने उठ के फटाफट से लाइट ऑन की और लाइट ऑन की वो लड़की वहां से गायब थी। उसे लगा कि उसको शायद उसको इल्यूजन हो गया है। वो उठ के बाहर गया, उसने बाहर जाके कमरे के बाहर चारों तरफ देखा, कोई नहीं था। और जैसे उसकी नजर उसके कमरे के जस्ट बाहर से सीधा उनका घर का मेन गेट दिखता था। गांव के घर आप जानते हो किस तरह से होते हैं, एक बिल्कुल मेन गेट होता है, फिर खाली जगह होती है, फिर कमरे होते हैं। तो जैसे उसकी नजर सामने वाले गेट पर पड़ी तो सामने वाले गेट पर उसको कोई आवाज सुनाई दी, जैसे कोई गेट को हल्का हल्का बजा रहा हो।
वो देखने के लिए गेट तक गया और गेट के अंदर जो छोटा सा वो खोपचा होता है, उस खोपचे से निकल के देखा तो देखते उसकी हालत टाइट हो गई। उसके उस खोपचे के जस्ट सामने एक वही लड़की खड़ी थी जब उसके गेट पर खड़ी हुई थी और उस लड़की को इतना डरावना चेहरा था कि बहुत तेज चिल्लाया और चिल्लाते बेहोश हो गया। उसकी चीख सुनते उसके घर वाले भागते उस गेट के पास, उन्होंने देखा कि उनका लड़का बेहोश पड़ा हुआ, उसके फादर उसके पास गए, उन्होंने उसको उठाया, रूम के अंदर लेकर आए और सबके सब घर वाले वहां पे बैठ गए आसपास और उसको जगाने की कोशिश करने लगे। अब जैसे ही उस लड़के को होश आया तो उसको फीवर आ चुका था, कितना है तो आप जानते ही हो। तो उस लड़के के पिताजी ने उससे पूछा कि बेटा क्या हुआ, तो गेट के पास क्या कर रहा था? तो उसने बताया कि पापा मैं सो रहा था तो मुझे लगा कि मुझे देख रहा है, मैं उठा तो मेरे रूम के बाहर एक लड़की खड़ी थी, फिर वो अचानक से गायब हो गई। मैं बाहर निकला, गेट पर कुछ हलचल थी, गेट के पास जाके जब मैंने झरोके से देखा तो बहुत डरावनी शक्ल की लड़की गेट के बाहर खड़ी हुई थी। वो इतनी डरावनी थी मैं देखते उसको बेहोश हो गया। तो उसके बाद बोले क्या वो लड़की तेरे को दिखाई दी? तो बोलता वो लड़की मतलब? तो उसके पापा ने बोला कि बेटा कल रात को जब तूने मुझे वीडियो कॉल किया था ना, मैं तेरे से कह रहा था याद है कि तू कौन सी लड़की को लेकर घूम रहा है? बोलता हाँ पापा हाँ। तो तेरी गाड़ी के अंदर मुझे एक बहुत ही खतरनाक डरावनी चुड़ैल की जैसी एक लड़की दिखाई दे रही थी। उस टाइम मैंने तुझे नहीं बताया कहीं तू घबरा ना जाए, लेकिन मेरा शक सही निकला, वो लड़की तेरे साथ साथ यहां तक आ चुकी है। अब सारे घर के अंदर टेंस माहौल हो चुका था कि ऐसा कैसे हो सकता है। उसके पा, उसके पापा ने बोला कि तू घबरा मत, वो लड़की हमारे घर के अंदर ज़्यादा नहीं आ सकती है क्योंकि हमारे कुल देवता का यहाँ पर स्थान है। तो सब कुछ सेटल हुआ। उस दिन उसके घर वाले उसी के साथ रहे। सुबह भी उसका फीवर नहीं उतरा, उसको डॉक्टर को दिखाया गया, फीवर की दवाई दी गई। अब दिन भर वो बिल्कुल नॉर्मल रहा, लेकिन जैसे ही रात हुई वो लड़की उसको वापस से अपने घर के गेट के बाहर खड़े हुए दिखाई देती और वो लड़की उसको अपनी तरफ बुलाने का इशारा कर रही होती थी। वो लड़की उस घर की बाउंड्री के अंदर नहीं आ पा रही थी। शायद वो पहली बार अंदर आई तो उसे पता लग गया था कि यहाँ पे कुछ ऐसी पॉजिटिव पावर्स हैं जो उसको अंदर नहीं आने देगी, लेकिन वो उस घर के बाहर खड़ी हुई थी, जमी हुई थी और वो वहां से जा नहीं रही थी। इधर इन घर वालों को समझ में आता कि क्या करे क्या ना करे। वो जो राकेश था वो बिल्कुल अजीब सा हो रहा था, रात होते ही वो घबराने लग जाता था, बार बार ये बोलता था वो देखो मुझे बुला रही है, वो देखो मुझे बुला रही है। वो जो लड़की उसको दिखती थी वो इतनी खतरनाक थी और उसको बस अपनी तरफ बुलाने का इशारा करती थी। तो इसके पापा को समझ में नहीं आया, तो इन्होंने अपने फ्रेंड से बात की जो कि इस इनके घर से वही सात आठ जो बेसिकली लोकेश है उसके आ, शायद मामा जी थे या उसके फूफा जी थे, उनसे उन्होंने बात की। तो वो आए इनसे मिलने, तो उनको पता लगा कि भाई ऐसे ऐसे इनके लड़के की तबीयत खराब हो रही है, तो वो आए मिलने। तो उन्होंने पूछा कि भाई साहब क्या हुआ, तो उन्होंने बताया सब कुछ इंसिडेंट की ऐसी बात हुई है। तो उसने बोला कि एक काम करो, इसको शनिवार को तुम मेरे घर पे लेकर आना, इसके पीछे जो भी है मैं उसको भगा दूंगा। तो ये जो इनके फूफा जी थे, इनके अंदर बेसिकली देवता आते थे। तो मैं आपको बता दूं, हमारे राजस्थान के अंदर एक तो होते हैं भूमिया जी और एक होते हैं प्रेत बाबा। तो ये बहुत फेमस भी हैं और गांव के अंदर इनका प्रचलन भी होता है। हिमाचल और राजस्थान दो ऐसे स्टेट्स हैं जहां पर बेसिकली हर स्टेट के अंदर ही ऐसा होता है, जैसे आप जाएंगे साउथ के अंदर तो आपने याद होगा आपने वो कांतारा मूवी देखी थी, वहां पे उनके जो लोकल डेमीगॉड्स थे, देवता थे। ऐसे ही राजस्थान में अपने कुछ डेमीगॉड्स हैं, हिमाचल में तो आप जानते हैं बहुत सारे डेमीगॉड्स होते हैं। तो भूमिया जी और प्रेत बाबा ये दो उनके एक देवता थे जो इनके फूफा जी के शरीर में आया करते थे। तो शनिवार की रात को राकेश को इनके पास ले जाया गया। तो इनके घर के पास में एक छोटा सा मंदिर बना रखा था इन्होंने, उसमें एक तरफ हनुमान जी की प्रतिमा थी, एक तरफ भूमिया जी की और एक तरफ प्रेत बाबा की। तो गांव के और भी लोगों को इकट्ठा किया गया। जनरली आपने देखा होगा, आप में से कोई भी लोग अगर गांव में गए हैं तो गांव में छोटी छोटी प्रॉब्लम्स जो होती है लोगों को घरों के अंदर, उनका सोल्यूशन वो देवताओं से ही लेते हैं। तो वैसे बिल्कुल वैसा का वैसा ही सीन था। गांव के अंदर बैठकर गांव वाले ढोल बजा रहे थे, उनको ढफ बोलते हैं, ढफ। तो बड़ा ही बड़ा ही अजीब अजीब सा वाइब्रेटिंग सा उसका साउंड होता है। तो लोग बैठे हुए थे वहां पे, राकेश को लाकर बिठाया गया उस चबूतरे के ऊपर, और थोड़ी देर के अंदर ही उनके जो फूफाजी थे उनके अंदर आए भूमिया जी। वो आए, उन्होंने नीम की डाली ली, उसको उसके सर के ऊपर से घुमाया, उसके शरीर के ऊपर से घुमा के जमीन पे तीन चार बार इस तरह से मारा। फिर उसके ऊपर कोई गेहूं के दाने फेंके और बोले कि उस रात को जब ये अकेला आ रहा था तो इसके मतलब उनसे पूछा गया कि महाराज क्या हो गया इस बच्चे को। बताया कि उस दिन रात को जब ये अकेला आ रहा था तो इसके ऊपर कोई पीछे, इसके पीछे कोई गंदी हवा पड़ गई, और वो तो तुम्हारे कुल देवताओं का असर था कि वो उसको दिखाई नहीं दी। अगर ये उसको उस दिन दिख जाती तो उसी के दिन, उसी के उसी दिन ये मारा जाता, लेकिन वो इसके पीछे पीछे घर तक आ गई, लेकिन तुम्हारे कुल देवताओं ने तुमको प्रोटेक्ट किया हुआ है इसलिए तुम्हारे घर के अंदर नहीं आ पाई है। लेकिन वो भी कम नहीं है, वो भी शक्तिशाली है और तुम्हारे कुल देवता भी उसको बहुत लंबा तक नहीं रोक पाएंगे, वो इसको अपने साथ ले जाना चाहती है। तो उसकी मम्मी घबरा के बोले महाराज ऐसे कैसे काम चलेगा, आप तो ये जो भी चीज़ इसको भगाओ। तो उन्होंने बोला कि मैंने अपना काम कर दिया है, अब बाकी का काम प्रेत सरकार करेंगे। फिर इसके बाद गांव वालों ने प्रेत बाबा के भजन गाने शुरू कर दिए, यानी बेसिकली उनको बुलाने के लिए उनके भजन गाते हैं। थोड़ी देर के बाद उनके फूफा जी के शरीर में वो प्रेत बाबा आए। प्रेत बाबा आए तो इतने खतरनाक तरीके से आओ, बिल्कुल बुरी तरह से वो वाइब्रेट होने लग गए और बहुत तेज तेज आवाज निकालने लग गए। और फिर जाके जब वो सेटल हुए तो उन्होंने पूछा बताओ मुझे क्यों बुलाया है। तो इनके जो फादर थे उन्होंने हाथ जोड़ा, महाराज आपको तो पता है कि हमने क्यों बुलाया है। उन्होंने बोला बुलाओ बच्चे को। तो बुलाया उनको, राहुल राकेश को नीचे बिठा दिया और फिर उन्होंने उसके सिर के ऊपर दो चार बार से फूंक मारी। फूंक मार के उन्होंने अपनी आंखें बंद की और बोले क्यों पड़ी है इसके पीछे। तो जो जो बात कर रहे थे क्यों पड़ी है इसके पीछे, तो सब लोग उनको देख रहे थे, किसी को कुछ नहीं दिख रहा था, बस वो प्रेत बाबा तो बात कर रहे थे। तो उधर से उनको कुछ जवाब मिल रहा था। उन्होंने बोला छोड़ दे इस बच्चे के शरीर को, वरना मैं तुझे जिंदगी भर मतलब हमेशा के लिए तुझे कैद करके रख दूंगा। मतलब इस तरह से उन्होंने बोला कि हमेशा के लिए तुझे बांध दूंगा। तो उस आवाज वो बोले नहीं माने, तो उन्होंने एक मटकी मंगवाई। एक मटकी मंगवा के उस मटकी को राकेश के सामने रखा। उस मटकी को अंदर उन्होंने वो गेहूं के दाने डाले। फिर तलवार लेके राकेश के शरीर से एक बार टच किया, लाइन खींच के उस मटकी तक लेकर आए। फिर दूसरी बार टच किया, फिर लाइन खींच के मटकी तक लेकर आए, फिर तीसरी बार टच किया, मटकी तक लाइन खींच के लेकर आए। उसके बाद उस मटकी को ऊपर लाल कपड़ा रखा, उसको जो धागा होता है उससे बांधा, फिर उसके अंदर कुछ उन्होंने मंत्र वंत्र बोल के और ऐसे फूंक मार के और बोला कि जहां इस बच्चे को वो गंदी हवा लगी थी वहीं पे ले जाकर इस मटकी को छोड़ दो और मटकी को रखने के बाद पीछे घूमकर मत देखना, चाहे तुम्हें कितनी ही आवाज आए, और साथ में तलवार ले जाओ और उसके बाद इस लड़के से हर शनिवार को हनुमान जी के लड्डू और पान चढ़वा देना, जाओ, इसको अब वो लड़की कभी नहीं दिखाई देगी। इतना बोल के वो उनके शरीर से चले गए। जैसा उनसे कहा गया, इनके फादर और गांव के दो तीन लोग मिलकर साथ में उसी जगह पर गए जहां से उसकी गाड़ी लेकर आए थे। वहां पर उन्होंने मटकी रखी और मटकी रखकर बिना पीछे मुड़े वो लोग वहां से चले गए। वो लोग कह रहे थे कि उनको बड़ा ऐसा फील हो रहा था कि कुछ ऐसा कुछ चीज़ है जिनको बार बार पीछे घूमने को कह रही है, पर जैसा उनको मना किया गया था वो घूमे नहीं। उसके बाद ये लोग वापस से घर पे आ गए और उसके बाद कभी भी दोबारा राकेश को वो लड़की दिखाई नहीं दी। और इस तरह से इनके जो गांव के देवता थे उन्होंने राकेश का पीछा छुड़ाया उस खतरनाक एंटिटी से, उस खतरनाक चुड़ैल से। तो ये था एक इंसिडेंट जो राकेश के साथ हुआ। ना वो कहीं एक्सप्लोर करने गया, ना वो किसी को चैलेंज करने गया, लेकिन रास्ते चलते उसको मिल गई एक खतरनाक एंटिटी। आपको क्या लगता है, क्या वाकई में राकेश के साथ कोई एंटिटी लैच हुई थी या फिर ये सिर्फ उसका इल्यूजन था? जो देवता जिन्होंने उस एंटिटी को इसके दिमाग से बाहर निकाल दिया, उससे दूर कर दिया, वो सब सच था या फिर नहीं? आपका क्या ओपिनियन है? अगर आपको लगता है कि सच नहीं है तो फिर ऐसा क्यों है? ट्रिगर पॉइंट कहां से आया? कैसे उसे फील हुआ कि इस गाड़ी ने उसको ठोक दिया है और उसके बाद ही उसको वो लड़की दिखाई देने लगी? वो लड़की सिर्फ उसे नहीं दिखाई दी, उसके फादर को भी दिखाई दी थी। और ऐसा उन्होंने क्या किया, वो जो बाबा आए थे उन्होंने क्या किया कि उसके बाद दोबारा वो लड़की उसे दिखाई नहीं दी? कुछ ऐसे अनसुलझे क्वेश्चंस हैं जिनका जवाब शायद आप भी दे सकते हैं, तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं आपका क्या ओपिनियन है। हम लोग मिलते हैं अपनी अगली स्टोरी के अंदर, तब तक के लिए keep loving and keep listening.